अब्राम जी आज आप लोगा स्वागा था आज एक धावा.com में आज मैं आप लोगे सांद शेर करने जा रहा हूं अर्वी के पत्य के पकोड़ा बनाना बिल्कुल ही असान है यह देखिए हमने यह 10 रुपे गड़ी मिलती है आपके हां भी एक रुपे की पत्य मिलते हैं इसी साब से और हमने जो खरीदा है दस गड़ी है और एक गड़ी 10 रुपे मिलता है और इस तरह से हम डंठल को निकाल आ पर हाडक होता है और सारे बड़े यह पत्य आते हैं चोटे ही पत्य आते हैं अब सीजन चल रहा है तो हम सोचे कि आप के लिए वी इक रिस्बी बना दे गग इसको पत्या-पत्या अगे यह क्योंकि जो रेकवां चम बनाते हैं उसमें बहुस्य चाहां बहुta है और उस इससे भी चाहें तो दुबारा भी आप काच ते हां इसको और भी बारिक सकते हैं और इसी तरह सार पत्तों को हमने बारिक बारीक काटके और एक सब्सक्रम करक्ते हैं इसी में बेशन हम आदः के जो डाल वह सब्सक्राइं करता है एक चम्मच हल्डीtek पाउडर है एक चम्मच आम्चूर-पाउडर है दस गड़ी वे और एक चम्मच है लाल रिच्ज म मिर्च हैं अर एक चम्मच लाइड नमक है आप इसमें चाहें तो पत्ते दो तरह के आते एक पत्ते से गजा काटता है तो आप आम चुर की मातरा या नीवू डालके कुछ और भी ज्यादा खटा इसको कर सकते हैं वो कैसे पता चलता है जब आप इसको खाते हैं तब यह पता रखता है कि गजा काट रहा है तो आप उपर से भी नीवू डाल सकते हैं पकोड़े जब बदा रहे हैं या'llgado का उपर से जब चांत मसाड़ा डालते हैं उस पे र्याप थोडह सा नीवू या आम्चुर या डाल सकते हैं एक कढाई में हमने तेज ले दिया है और इस तरह से हम पतला-पतला पकोड़े बनाएंगे दवा-दवा की ज्यादा बड़ा-बड़ा ना बनाए छोटा-छोटा बनाएंगे तो अंदर तक आसानी से पप जाएगा है और ज्यादा पकोड़ा हम छहोटा बना रहा है ना चैन्य जादा बड़ा बना रहे है इस तरह讲 के चावर चावड़ा हो नेन की पकसे पकोड़ा पकोड़ा हो अगर ग infectTrack पकने में ळगता है इस तरह से चौर पकोड़े बनाए इसकी एया ग्रेवी वादी सबजी हम आप लोग के लिए बनाएंगे जैसे के पकोड़े बनाकर आप ड़िव में खा सकते हैं और इसका रेकवच बंता है वो आप लोगों ने बहुत सरा है वो पहले से ही उस रेसिपी की वीडियो अपलोड है उसको भी आप देख ले और इसको जब थोड़ा नीचे से करारा हो जाया तो हलका हलका इसको पलट दे आप इसमें बेशन थोड़ा सा ज्यादा भी डाल सकते हैं जिसे कि देखें ज्यादा ज्यादा पत्य दिख रहे हैं बहुत ज्यादा नहीं डाल सकते हैं यह 10 गड़ी में हमने आधा किलू बेशन डाला है और इसको आप दुबारा भी करंची और कर सकते हैं एक बार आप निकाल ले और जब खाने का दिद्ध करें तब करंची कर करते हैं यह वीडियो अगर आप हमारी फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमें फेसबुक पर फोलो करें अगर यूट्व पर देख रहे हैं तो हमारी चैनल को सस्क्राइब करें और बेज आइकन दवाना बिल्कुल ही नाब हुँद एदेकि हमने इसको डवल फराई करके मिजी अफिर मिलते हैं के साथ जब तक के लिए राम राम जी